आप देख रहे हैं ट्रू टैकी और ये वीडियो है नोकिया 6.1 प्लस के रिगार्डिंग आप लोगो काफी सारे कमेंट आये थे डिमांड थी आप लोगो की कि जो मैंने आपको गूगल कैमरा का लेटेस्ट वर्जन दिया है वो काफी लैग कर रहा है और वहाँ पे जादतर आपको क्रैशिश देखने को मिल रहे है जिससे आप पोर्ट्रेट मोड में जा रहे हैं या वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं लेकिन इस वीडियो में आपको गूगल कैमरा के अपडेट के साथ साथ कुछा गूगल कैमरा के ऐसे फीचर बताऊँगा जो आपको लांश्ट अपडेट में देखने को नहीं मिले थे और साथी साथ इस वीडियो में मिलेंगे आपको दो मेजर अपडेट वै तू एक बार दे तो अपडेट तुझे बना देंगे धन्ना सेट तो इसी के साथ वीडियो में आगे बढ़ते हैं तो बांधो सीट बैल्ट और चकदो फटे आपको जो पोट्रेट इफेक्ट मिलता है बलर मिलता है वो बहुत जबरदस्त मिलता है नाइट साइट एक ऐसा फीचर है जो आपको पिक्सल फोन में मिलता है तो यहाँ पर आप नाइट साइट यूज करेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो अंधेरे में आप अपनी आएगा यहाँ पे आपको photo booth का भी option मिल जाता है जिसमें आप ऐसे अपने दांद दिखा कर photo click कर सकता है मतलब smile pass करकर और ज्यादा जो function है वो आप आप खुद explore करके मुझे comment section में बताओ कि यह चीज़ भी आपको इसमें better मिली है और साथ ही साथ एक चीज़ यहाँ पे जो सबसे main है कि जो lags थे बहुत ज्यादा lag कर रहा था तो वो बिल्कुल अंधिरे में भी lag नहीं करेगा इतना जबरदस्ट flawless काम करेगा कि आपको मजा जाएगा और अच्छा लगा subscribe मारो नहीं लगा तब भी मारो अब यहाँ पर जो दूसरा major update आपको मिलता है वो sony walkman पर मिलता है आपको music का जो latest version है आप उसको use कर पाएंगे और जो UI है वो बहुत different हो गया है साथ ही साथ आप यहाँ देख सकते हैं कि किस तरीके का आपको यहाँ पर effect देखने को मिलता है और अगर आपको dark theme या light theme में choose करने का शोक है तो वो भी option आपको यहाँ पर मिल जाएगा settings में जाके आपको यहाँ पर sound effect के साथ-साथ theme का option मिलेगा जिसमें आप dark theme सेलेक्ट करके अपनी screen को black कर सकते हैं और music में जो आपको settings में sound effect मिलेगा यहाँ पर आप अपने direct equalizer को access कर सकते हैं जो आप last time access नहीं कर पा रहे थे तो आपको एकदम मजाने वाला है तीसरा major update है album और video को लेके तो इस बार जो album का नए update है इसमें आपको inbuilt video का option मिल जाता है मतलब आप अपनी videos को directly वहीं से play कर सकते हैं कोई extra आपको यहाँ पे player न difference मिलता है और बिल्कुल different मिलता है दूसरे जो gallery होती है और यहाँ पे आप date के according folder के according name के according अपनी जो files है उनको categorize कर सकते हैं और यहाँ पे भी आपको theme का option मिल जाता है जिसमें आपको मिलता है dark का भी option और dark theme और western दोनों एक जैसे ही तो है तो इस बार आपको album का latest version देखने को मिल रहे है और जो यहाँ पे icons आ रहे हैं वो भी एकदम जबरदस्त लुक देते हैं तो यह था एक overall video Nokia 6.1 plus के 3 major update के बारे में जो आप लोगों ने कहा था मैंने खुद से time निकाल के video बना दिया actually मैं अभी camera comparison बना रहा था realme 3 pro infinix और redmi y3 redmi 7 का लेकिन मैंने उसको aside कर द है तो अगर वीडियो पसंद आये तो लाइक शेर सब्सक्राइब जो मने कर दो तो मिलते है नेक्स्ट वीडियो में thanks for watching